हेलो, मेरी एक वीडियो पे कई question आ रहे थे कि फाइव question कराओ, जिसमें ये दिया गया था कि join the cell cell one and cell two मतलब ज्वाइन करना है दोनों को, दोनों कॉलम को आप इसमें ज्वाइन करना है तो उसका एक फॉर्मूला होगा ज्वाइन। वो मैंने एग्जांपल के लिए question डाला था कि अगर आपको join cell करना आता है तो आप कर लोगे, अदरवाइज वो फॉर्मूला ऐसे होता है, मतलब ये दो कॉलम हो गए, जैसे राम वर्मा, वैसे यूज होगा वो इसी पे, कोई नाम आ गया मतलब किसी के आगे सीरी लगा है और फिर आगे उस दूसरे कॉलम में उसका नाम है, तो दोनों दोनों नेम्स को आप इसमें ऐड करने के लिए मतलब एक नाम बनाने के, जैसे राम वर्मा, इसके लिए वो join cell होता है। इस पर लगेगा आपको formula equal to C O N कौन लिखोगे आप, उसके बाद कॉन्टिनेट अपने आप आपको दिखा देगा, वो आते ही आपको टैब प्रेस करना है, ये आपका कॉन्टिनेट स्टार्ट हो जाए। यहाँ से ब्रैकेट स्टार्ट होने के बाद आपको पहले कॉलम पे सेलेक्ट करना है, उसके बाद कोमा देना है, फिर ब्रैकेट स्टार्ट करना है और फिर दूसरा नाम ऐड करना है और फिर ब्रैकेट क्लोज करना है और फिर एंटर दबा देना है। ये आपका जो नाम होगा वो ज्वाइन हो जाएगा, मतलब दो cel आपस में ज्वाइन हो जाएंगे इससे। और दूसरा है मतलब जो दिया है cell reference. Cell reference बच्चे पूछ रहे हैं कि cell reference क्या है, cell reference क्या है। Cell reference यही है कि पहले इस cel को सिलेक्ट किया जाए और फिर इस cel को सिलेक्ट किया जाए, मतलब रेफरेंस बाय मतलब एक से दो, मतलब एक पहले कॉलम वन और फिर कॉलम टू, ऐसे ज्वाइन करना है, मतलब cel वन और फिर cel टू, मतलब ये नहीं पहले cel टू को मतलब ऐड कर दिया और फिर cel वन को ऐड कर रहे हैं तो वो आगे पीछे हो जाएगा, तो वो आपका गलत हो जाएगा। Cell reference यही होती है, पूरी टेबल में cell reference देता है तो उसी हिसाब से देता है कि आप अगर सम भी करो तो पहले जो मतलब फर्स्ट कॉलम होगा उसको ऐड करें और फिर प्लस के बाद दूसरे कॉलम को ऐड करें, वो cell reference कहलाता है। उसके बाद में एक सवाल था कि Gridline क्या है, ये जो दी गई है इसमें मतलब ये लाइनें दिख रही हैं, ये Gridline है। इसको आप मतलब व्यू में देखोगे तो यहाँ पे दिया होगा आपको Gridline, ठीक है। अगर आप मतलब इस Gridline पे क्लिक कर देते तो वो हट जाती है, ठीक है। ये आपको प्रिंट में वो मेंशन करेगा कि आपको Gridline हटानी है या नहीं हटानी। अगर आप Gridline हटा के कमांड दोगे तो आपके प्रिंट में ये Gridline शो नहीं होगी। अदरवाइज आपको Gridline मतलब प्रिंट दोगे तो मतलब Gridline उसमें आएगी पूरे प्रिंट में आपकी, और वो आप प्रिंट में भी सेट कर सकते हैं, मैंने आपको पीछे पिछले वीडियो में बताया भी था। और, और क्या question था आपका, उसके बाद हाँ अगर आप मतलब वैसे तो आपको Gridline यहाँ से हटानी है, प्रिंट देते टाइम Gridline आप यहाँ से हटा सकते हैं, ठीक है। व्यू में ऐसे हटेगी, हटने के बाद और प्रिंट में यहाँ से अगर आपका क्लिक होगा तो प्रिंट में आपकी Gridline शो होगी, अदरवाइज नहीं होगी। ये व्यू के लिए मतलब जो आप शीट बना रहे हैं उस पर आपका जो व्यू मतलब चल रहा है उसमें आपको Gridline दिखेगी। और अगर आप इस इसको हटा देंगे तो आपको प्रिंट देते टाइम आपकी Gridline नहीं आएगी उसमें प्रिंट में। अगर यहाँ पे क्लिक होगा आपका तो आपके प्रिंट में Gridline आपकी आएगी। ये दो question थे जो बच्चे बार बार पूछ रहे थे, ये दोनों मैंने बता दिया है। अगर फिर भी कोई आपका doubt रहता है तो आप कमेंट कर देना। और कॉन्टिनेट फॉर्मूला सिर्फ join cell के लिए लगता है, मतलब दो cel को ज्वाइन करने के लिए कोई भी नाम आ जाए, कोई भी मतलब सीरियल नंबर आ जाए, कुछ भी आए, उनको दोनों को आपस में एक ही कॉलम में ज्वाइन करके लिखना है। जैसे कंपनी मतलब गाड़ी का नाम आ गया मारुति और उसका मॉडल है डिजायर, तो उन दोनों को ऐड करने के लिए मारुति डिजायर दोनों एक कॉलम में करने के लिए कॉन्केट का फॉर्मूला लगेगा। आप ये फॉर्मूला ऊपर देख सकते हैं, ये मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है, आप यहाँ से देख के इसको लगा सकते हैं। अगर आपका और कोई question हो तो आप मुझे ज़रूर बताइए बताएं, मैं आपको मतलब उसी टाइम मतलब उसी टाइम अगर मेरे पास टाइम होगा तो, वरना मैं आपको मतलब घंटे या दो घंटे में आपको मतलब रिप्लाई ज़रूर दूंगा उस चीज़ का। एग्ज़ाम से पहले मैं आपके मतलब सारे doubt क्लियर करना चाहता हूँ ताकि आपको वहाँ पे दिक्कत ना आए। और thank you. और नेक्स्ट doubt ये था कि एक बच्चे ने बोला था कि सर अगर मतलब सर बोल देते हैं, मैं खुद स्टूडेंट हूँ, मेरा उन्नीस को एग्ज़ाम है, ठीक है, वो तीन बजे की शिफ्ट में मेरा एग्ज़ाम है शाम को, तो मैं आपको मतलब इसीलिए गाइड कर रहा हूँ ताकि मुझे मतलब जितना हो सकेगा मेरी तरफ से आपको कोई मतलब कोई doubt ना रहे, क्योंकि कई चीज़ें छोटी छोटी ऐसी चीज़ें होंगी जो आपको अगर वो एक question में बोल देगा तो आप वहाँ पे कंफ्यूज हो जाओगे, आपके बाकी question बन नहीं पाएंगे, इसलिए। और बाकी ये है अठारह को जो एग्ज़ाम होगा मैं उसकी शाम को वीडियो डाल दूंगा कि क्या पूछा गया था क्या नहीं पूछा गया, मतलब जो भी हुआ प्रिंट वगैरह कैसा मतलब जो भी है। एक बच्चे ने बोला था कि सर अगर border नहीं लगाएं, उन्होंने नहीं बोला है तो नहीं लगाना, border आपको हमेशा लगाना पड़ेगा अगर वो मेंशन करे या ना करे। और एक बात, वो आपको शीट देंगे बनी हुई पेज पे, जो पेज पे शीट बनी हुई होती है वो देंगे, उसको देख के आपको कंप्यूटर पे प्रिंट करना है, ठीक है। ऐसा नहीं होगा कि आपको वो कंप्यूटर में ही मेंशन करेंगे कि ये आपकी टेबल है, इसी में जो करना है वो करो। आपको टेबल खुद बनानी है, खुद एक्सेल आपको ऑपरेट करना है पूरा। आपको मतलब वो प्रिंट का एक मतलब कॉलम बचता है कि वो खुद भी दे सकते हैं और आप भी दे सकते हैं, क्योंकि कंट्रोल पी करने में ना तो आपका कुछ जाता है ना उनका कुछ जाता है। बाकी जो सेटिंग्स होगी प्रिंट की वो आपको करनी पड़ेगी, पेज लेआउट वगैरह मार्जिन वगैरह वो आपको सेट करना है।
तो उस बच्चे ने बोला था कि मैं अगर मतलब border नहीं लगाऊँगा तो क्या है, border नहीं लगाओगे तो आप जब प्रिंट दोगे तो आपका ऐसा दिखाई देगा वो, मतलब जो भी आपका मतलब टेबल होगी ऐसी। और अगर मैं इस पे से ये Gridline हटा देता हूँ तो आपका प्रिंट ऐसा होगा। ये जो अभी पीछे शो कर रहा था, मतलब जो दिख रही थी आपको लाइन है, वो Gridline की थी, ना कि आपके border की लाइन थी। अगर आप border नहीं लगाओगे तो आपका प्रिंट ऐसा होगा, आप देख सकते हैं ऐसा। ये, ये मतलब टेबल नहीं कहलाएगी आपकी, ये तो मतलब ऐसा वर्क तो मतलब आप वर्ड पे कर सकते हो, ठीक है ना। एक्सेल पे काम करना है तो आपको टेबल पे border लगाना ही पड़ेगा, मतलब कोई भी कंपनी होगी, कोई भी डिपार्टमेंट होगा, वहाँ पे अगर आप कोई टेबल बनाते हो तो उस पे border लगना ज़रूरी है। अगर आप border नहीं लगाते हो तो आपको इसका कोई नंबर नहीं दिया जाएगा, ठीक है। मतलब आप खुद देख सकते हैं कि ये कैसी टेबल है, मतलब आप बता सकते हो कि इसमें क्या कोई मतलब क्या है क्या नहीं है, जो भी आप देख रहे हैं इस हिसाब से कोई मतलब लगती नहीं है ये टेबल है। और दूसरा, जब आप इसको सेलेक्ट करके यहाँ पे सेलेक्ट करके border लगाओगे तब आपका प्रिंट जो देखोगे आप वो ऐसा आएगा। अब ये टेबल है या वो टेबल है, आप इसमें मतलब देख सकते हैं वीडियो में, आप मतलब खुद सोच भी सकते हैं कि ये टेबल सही है, मतलब border लगाना है या नहीं है, ये आप खुद सोच सकते हैं। Border लगाना ही पड़ेगा, वो बोले या ना बोले, क्योंकि जो आपको टेबल दी होगी उस पर ऑलरेडी border लगा हुआ मिलेगा आपको, ये नहीं है कि उस पर border नहीं होगा। तो आपको border लगाना है। और कोई question हो तो आप ज़रूर मेंशन करिए, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। और 18 को जो एग्ज़ाम होगा उसमें क्या पूछा जाएगा क्या नहीं, वो मैं आपको ज़रूर मेंशन करके video बना के डालूंगा। Thank you.